Welcome to the channel Gyapan Academy. याद रखिए ये वीडियो आपके मैथमेटिक्स के मल्टीपल चॉइस का सबसे अंतिम वीडियो है और एक एक क्वेश्चन प्लीज आपसे रिक्वेस्ट है कि इसको दिमाग में फिट कर लीजिएगा, क्योंकि बहुत ही मेहनतों के बाद ये मल्टीपल चॉइस का निचोड़ निकाला गया है। तो एक एक क्वेश्चन आप एक्सप्लेनेशन के साथ हम समझाएं और प्लीज आपको देख करके ही जाइएगा एग्जाम में और अपने फ्रेंड को शेयर कीजिए, आप उसको कोऑपरेट कीजिए और इस वीडियो को सजेस्ट कीजिए ताकि उसका भी एग्जाम बहुत अच्छा तरीका से पार लग जाए, बेड़ा पार लग जाए। यहां समझिएगा, अगर कोई बोलेगा कि एक वृत्त है, समझिएगा एक वृत्त है और वृत्त के बाहर से इस पर कितना स्पर्श रेखाएं खींचा जा सकता है, अगर क्वेश्चन है तो देखिए मान लीजिए कि एक वृत्त है, अब वृत्त के बाह्य बिंदु से यहां से यहां पे यहां पे दो ही स्पर्श रेखा खींचा जा सकता है, याद रखिएगा, एक इधर और एक इधर, दूसरे जगह यहां स्पर्श थोड़े हो रहा है, ठीक है। और दूसरा क्वेश्चन पूछेगा जहां स्पर्श होता है वहां कितना डिग्री का कोण बनता है, तो जहां पे वृत्त पे स्पर्श होता है वहां हमेशा नब्बे डिग्री का कोण बनता है, ये दिमाग में रखिएगा। यहां का कोण हमेशा दिया रहेगा, ये क्वेश्चन में रहेगा, यानी यहां दे देगा अस्सी डिग्री, ये नब्बे डिग्री और ये भी नब्बे डिग्री, तो पूछेगा ये वाला कोण कितना है, तो बताइए एक चतुर्भुज है, चार भुजा से बना है, चारों भुजा का योग तीन सौ साठ हो जाता है, तो तीन को घटा लीजिएगा तीन सौ साठ में से, तो ये आपका बच जाएगा, यही आपको बताना था, ठीक है। दूसरा वृत्त का क्षेत्रफल आप याद रखेंगे, वृत्त का क्षेत्रफल होता है पाई आर स्क्वायर एच, और वृत्त की परिधि, ये जो pi r square sorry pi r square h नहीं पाई आर स्क्वायर, यानी कि जो वृत्त का क्षेत्रफल होता है पाई आर स्क्वायर, इसमें कहीं स्क्वायर वाला बस आगे ला देना है, दो कहाँ ला देना है आगे, यहाँ स्क्वायर अगर ऊपर है तो ये ला दीजिएगा बस यहाँ पे, तो ये हो जाएगा टू पाई are. यहाँ पे वृत्त की परिधि क्या होता है टू पाई are. वैसे वृत्त की परिधि किसको कहते हैं, तो इस साइड का जितना भी है, ठीक है, मेढ़ी समझ लीजिए, तो इसी को परिधि बोलते हैं, ठीक है। तो उम्मीद करते हैं कि समझ में आया होगा, और इस वीडियो को जितना भी मल्टीपल चॉइस है इसको आप नोट डाउन कर लीजिए और ये आखिरी वीडियो इसको देखना मत भूलिएगा। बिना देर किए हम लोग चलते हैं वीडियो की तरफ।
तो देखिए यहाँ पे पहला क्वेश्चन है जो देखिए गौर से देखते चलेगा, यहाँ पूरा एक्सप्लेनेशन के साथ हमको समझाएंगे, आपको समझाएंगे, और इसको प्लीज़ पूरा से पूरा शेयर कीजिए ताकि आपका एग्जाम बहुत ही करीब है और एक बार ये वीडियो देखने के बाद पूरा का पूरा आपका मैथमेटिक्स में मल्टीपल चॉइस में और लगभग सब्जेक्टिव भी देखा जाए उसमें भी एक परसेंट डाउट नहीं रहेगा, क्योंकि इसमें पूरा का पूरा समझा करके डीपली एक्सप्लेन करके हम समझा रहे हैं। देखिएगा कैसे, यहाँ लिखा है, यहाँ पे एक वृत्त के परिधि का अनुपात तीन अनुपात चार, यानी दो वृत्त है और दो गो वृत्त का परिधि का अनुपात कितना दिया है, परिधि एक का है तीन और दूसरे का है चार, तो इसका क्षेत्रफल का अनुपात पूछा है। तो आप बताइए कि क्षेत्रफल निकालने के लिए आर की जरूरत है, क्योंकि वृत्त का क्षेत्रफल होता है पाई आर स्क्वायर, ठीक है, तो इसमें आर तो चाहिए ना। तो एक काम करते हैं, हम वृत्त की परिधि दोनों का निकालते हैं। तो दो ठो वृत्त है, एक छोटा वाला मान लीजिए, एक बड़ा वाला, ये दोनों वृत्त की परिधि का अनुपात कितना दिया है तीन अनुपात चार। तो अनुपात का मतलब ही बट्टा होता है। तो पहले वृत्त की परिधि अगर निकालेंगे, पहले वृत्त की पहले यहाँ सही से लिख दें, वृत्त की परिधि, ठीक है, यानी वृत्त की परिधि, अब बटा अनुपात का मतलब बटा दूसरा वृत्त की परिधि, ठीक है, वृत्त की परिधि कितना ये दिया है तीन अनुपात चार। वृत्त की परिधि का फॉर्मूला कितना होता है, तीन अनुपात चार का मतलब तीन बटा चार होता है। वृत्त की परिधि होता है टू पाई are, यहाँ पे आर वन लिख देते हैं क्योंकि दो गो है, टू पाई are to बराबर तीन बटा चार, टू पाई से टू पाई कट जाएगा, आर वन are to बराबर दिया है तीन बटा चार, यानी आर वन बराबर तीन और are to बराबर चार। तो अब आर वन are to पता चल गया तो वृत्त के क्षेत्रफल का अनुपात भी निकल जाएगा। यहाँ देखिए कैसे, वृत्त का क्षेत्रफल, वृत्त का क्षेत्रफल अब बटा दो गो वृत्त का अनुपात पूछा है ना, क्षेत्रफल का, वृत्त का क्षेत्रफल, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा pi r square, pi r square और ये भी हो जाएगा पाई आर स्क्वायर, पाई से पाई खत्म। और यहाँ पे देखिए पहला वाला आ रहा था तीन और दूसरा वाला आया था चार, तो तीन का स्क्वायर हो जाएगा तीन त्रिका नौ और चार का स्क्वायर चार चौका सोलह, यानी नौ बट्टा सोलह, इसका मतलब नौ अनुपात सोलह आपका आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ये डी हो जाएगा, नौ अनुपात सोलह ये वाला ऑप्शन हो जाएगा। वैसे ही क्वेश्चन अगला भी है, देखिए एक अर्धवृत्त की परिमाप बहत्तर है। अर्धवृत्त का परिमाप क्या होता है, यानी अर्धवृत्त का परिमाप, अर्धवृत्त का परिमाप का फॉर्मूला होता है, ठीक है, ये आपको देख लीजिएगा, यहाँ पे होता है पाई आर अब प्लस टू are, ठीक है। अर्धवृत्त का परिमाप कितना दिया है बहत्तर और बराबर में यहाँ लिखा है पाई आर प्लस में टू are, यहाँ से दोनों में आर कॉमन में निकल रहा है तो यहाँ से आप आर बाहर निकाल सकते हैं, तो बचेगा कितना पाई प्लस टू, पाई का मान बाईस बटा सात, यहाँ आर निकला है बाहर, बाईस बटा सात भरेगा और ये दो भरिएगा, और इन दोनों को भरने के बाद जब आप इसको सॉल्व कीजिएगा आगे तो आपका यहाँ पे आर बराबर फोर्टीन निकलेगा, ठीक है। जब इसको सॉल्व कीजिएगा या बट्टा का जोड़ कीजिएगा, ठीक है, तो बट्टा का जोड़ करने के बाद से जो आर बचेगा वो कितना निकलेगा, फोर्टीन निकलेगा, आप भर के बना लीजिएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन है दो वृत्त का क्षेत्रफल का अनुपात, क्षेत्रफल का अनुपात कितना दिया है चार अनुपात वन, यानी कि यहाँ पे लिख देते हैं क्षेत्रफल, पहला वृत्त का क्षेत्रफल बराबर क्या होता है पाई आर स्क्वायर, और दूसरा वृत्त का भी क्षेत्रफल, सेकेंड वाला का भी क्षेत्रफल पाई आर स्क्वायर, तो दो गो एक ही जैसा है तो एगो को आर वन मान लो, एक को are to मान लो, ठीक है। ये कितना दिया है तो ये दिया है चार अनुपात एक, ठीक है। जब ये चार अनुपात एक दिया है और यहाँ पे अनुपात जैसे ही कीजिएगा बट्टा में पाई से पाई कट जाएगा, तो यहाँ आर स्क्वायर बट्टा आर स्क्वायर बचेगा, ठीक है, आर वन are to लिख दीजिए, ये दोनों स्क्वायर है, इधर जाएगा तो रूट में हो जाएगा, तो ये अंडर रूट हो जाएगा चार अनुपात एक, और यहाँ पे आर वन are to बचेगा, ठीक है। चार का वर्गमूल दो होता है, एक का वर्गमूल एक ही होता है, तो दो बट्टा एक यानी दो अनुपात एक इसका आंसर होगा, ठीक है। यहाँ पे ऑप्शन ये वाला हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, ध्यान से समझते चलिएगा और इसको प्लीज ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिए।
यहाँ देखिए अगला क्वेश्चन, किसी वृत्त की परिधि दे दिया है, वृत्त की परिधि दे दिया है चार सौ बासठ सेंटीमीटर और इसकी त्रिज्या निकालना है। आपको पता होना चाहिए कि वृत्त की परिधि क्या होता है। वृत्त की परिधि आपको होता है two pi r, two pi r. वृत्त की परिधि कितना दिया है चार सौ बासठ और बराबर टू पाई का मान होता है बाईस बट्टा सात और यहाँ आर ही निकालना है। जब आपको मान लीजिए कि यहाँ पे आर निकालना है तो सॉल्व करने का आपको तरीका भी पता होना चाहिए। डायरेक्ट ये कटा दीजिए पहले दो से, जब दो से ये कटाइएगा तो ये होगा कितना दो सौ इकतीस आएगा। और यहाँ देखिए जब बीच में बराबर होता है तिरछा तिरछी गुणा होता है तो तीन सौ दो सौ इकतीस में सात से गुणा कीजिएगा तो आपको आएगा सोलह सत्रह। आइए इंटू में इधर आएगा तो बाटा में हो जाएगा बाईस और बराबर में ये हो जाएगा आर। जब इसको आप कटाइएगा तो कटाने के बाद आएगा तिहत्तर पॉइंट पाँच यानी सेवेंटी थ्री पॉइंट पाँच। देखिए तो कहीं ऑप्शन में दिया है, जब दिया होगा तो वही आपका ऑप्शन सही है। अगला क्वेश्चन देखिएगा यहाँ पे, अगला क्वेश्चन ये कैसे बनाएंगे, एक वृत्त की परिमाप और क्षेत्रफल दोनों बराबर है, यानी कि इसका परिमाप परिमाप और क्षेत्रफल ये दोनों आपस में क्या है वृत्त का बराबर होता है। तो ये होता है परिमाप टू पाई are और क्षेत्रफल होता है पाई आर स्क्वायर. पाई से पाई खत्म, यहाँ दो गो आर है तो एक बार से एक बार खत्म, यहाँ एक बार बचेगा इधर टू बचेगा, आर बराबर कितना बचा दो। यहाँ देख लीजिएगा आप आर बराबर यानी त्रिज्या ही पूछा गया, आर बराबर दो हो जाएगा। जैसे क्वेश्चन बोलेगा बाबू वैसे ही बनाना है। अगला क्वेश्चन है, किसी वृत्त का क्षेत्रफल दिया है तो उसका व्यास पूछा गया है। आपको पता होना चाहिए कि वृत्त है, अब वृत्त में बीचों बीच जो लाइन काट दे, ठीक है, वृत्त में सबसे बड़ा लाइन व्यास ही होता है, तो जो लाइन बीचों बीच काट दे उसे व्यास कहते हैं, ये आपको पता है। इसको त्रिज्या यहाँ से यहाँ तक आधा त्रिज्या होता है, ठीक है, यानी एगो व्यास में दो ठो त्रिज्या होता है, इसको याद रखिएगा। अब देखिए यहाँ क्वेश्चन है वृत्त का क्षेत्रफल दिया है, तो वृत्त का क्षेत्रफल का फॉर्मूला क्या होता है, क्षेत्रफल यहाँ लिख दीजिएगा, शॉर्टकट बना रहे हैं, तो यहाँ पे होता है पाई आर स्क्वायर. क्षेत्रफल कितना दिया है फोर्टी नाइन पाई, और यहाँ फॉर्मूला लिखिए पाई आर स्क्वायर, पाई से पाई खत्म, स्क्वायर इधर आएगा तो रूट में हो जाएगा, रूट में हो जाएगा आपका फोर्टी नाइन बराबर इधर आर, फोर्टी नाइन का वर्गमूल होता है सात, आर बराबर कितना आया सात। एक वृत्त में त्रिज्या यहाँ से मान लीजिए यहाँ तक सात हुआ, पूरा व्यास कितना हो जाएगा सात, ये तो सात ये भी होगा चौदह व्यास इसका होगा। आपका व्यास पूछा गया तो कितना हो जाएगा चौदह। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन है यदि डी एक वृत्त का व्यास है तो उसका क्षेत्रफल क्या होगा। आप बताइए कि डी ही भरना है, आर है तो वृत्त का क्षेत्रफल क्या होता है पाई आर स्क्वायर. और यहाँ देखिए एक मिनट, ये मान लीजिए कि पूरा का पूरा डी है यानी डायमीटर बोलते हैं व्यास को, आर कितना होता है आधा होता है, यानी आर बराबर कितना होता है तो डी बाई टू होता है। डी बाई टू कैसे, पूरा डी को जब आप आधा कीजिएगा, आधा दो का मतलब होता है आधा करना, तो क्या मिलता है आर मिलता है। पाई, यहाँ आर का मान भर दीजिए डी बाई टू का स्क्वायर है तो स्क्वायर, यहाँ पे स्क्वायर इसीलिए स्क्वायर आएगा। यहाँ पे हो जाएगा पाई, डी का स्क्वायर डी स्क्वायर आ जाएगा, दो का स्क्वायर चार, यानी pi d square by four आपका आंसर आएगा। आपका देख लीजिएगा ऑप्शन नंबर ये सही है।
अगला क्वेश्चन है, एक घड़ी के एक मिनट वाली सुई द्वारा साठ मिनट में कितना डिग्री का कोण बनता है? तो बताइए, एक घड़ी है तो पूरा साठ मिनट यानी एक चक्कर लगेगा और एक चक्कर में तीन सौ साठ डिग्री एगो वृत्त बनेगा तो तीन सौ साठ डिग्री का कोण बनेगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, एक वृत्त का क्षेत्रफल एक सौ चौवन सेंटीमीटर है तो इसका परिधि क्या होगा? तो वृत्त का क्षेत्रफल कितना है, तो यहाँ से त्रिज्या निक, निकाल लीजिए, क्योंकि परिधि के लिए टू पाई are परिधि होता है, ठीक है। तो यहाँ पे आर नहीं पता है, इसीलिए क्षेत्रफल का फॉर्मूला ही पहले लगाइए। क्षेत्रफल का, वृत्त का क्षेत्रफल का फॉर्मूला होता है पाई आर स्क्वायर. यहाँ पे लिख दीजिएगा एक सौ चौवन क्षेत्रफल दिया है, पाई पाई का मान बाईस बटा सात इंटू are square. ये कटाइएगा आप, ठीक है, कितना से कटेगा, बाईस से ही कटाइए ना। अगर यहाँ पे कटाइएगा तो ये हो जाएगा ग्यारह दूना बाईस, ये हो जाएगा दो से दो सत्ते चौदह, फिर दो सत्ते चौदह, ग्यारह सत्ते सतहत्तर, फिर ये तिरछा तिरछी क्रॉस मल्टीप्लाई होगा तो सात सत्ते उनचास, आर स्क्वायर बराबर उनचास आया तो आर बराबर कितना हो जाएगा, उनचास का वर्गमूल कितना होता है, सात होता है। जब आर बराबर सात आ गया तो परिधि का फॉर्मूला होता है टू पाई are, यहाँ टू पाई का मान बाईस बट्टा सात, यहाँ एक सात लिखे हैं और आर सात है, सात से सात कट जाएगा, बाईस दूना चौवालीस आपका आंसर हो जाएगा फोर्टी फोर, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन यहाँ पे है, ये ध्यान से समझिएगा। एक यहाँ पर एक चीज़ आपको समझा दे, ये वृत्त है, और कभी भी अगर इस टाइप का क्वेश्चन दे तो दो तरह से बनता है। यहाँ क्वेश्चन में कुछ मिस्टेक है लेकिन इसी अनुसार हम बना देंगे तो बन जाएगा। देखिए ये जितने, ये देखिए इस कोण में और इस कोण में बड़ा कौन है, जाहिर सी बात है कि ये वाला कोण बड़ा है तो ये वाला कोण बड़ा है तो ऊपर वाला कोण आधा होता है। अगर ये सौ डिग्री होगा तो ऊपर वाला इसका कोण पचास डिग्री होगा। ये आप दिमाग में हमेशा रखेंगे कि ये वाला कोण क्या होता है, आधा होता है ऊपर वाला। यहाँ देखिए बोल जा, यहाँ बोला जा रहा है कि दिए गए ओ केंद्र वाला जो भी एक वृत्त है इसमें दिया है कि बी ओ सी साठ डिग्री दिया है। अब पूछा क्या है, ओ बी सी यानी ओ बी सी ये कितना होगा, तो ये भी आपका साठ डिग्री हुआ, क्योंकि जब ये साठ डिग्री हुआ और ये त्रिज्या दोनों आपस में बराबर होता है तो किसी भी त्रिभुज में अगर दो गो लाइन बरा, किसी भी अगर वृत्त का बात करें, ठीक है, या त्रिभुज का है, तो त्रिभुज में दो लाइन बराबर होता है तो उसका दो कोण भी बराबर होता है। तो यहाँ देखिए जब ये साठ हुआ तो ये भी तो साठ साठ ही होगा, तो ये भी एंगल साठ हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे अगला क्वेश्चन है, यहाँ ध्यान से समझिएगा। एक और चीज़ आपको बेसिक इसमें बता दें, ठीक है, कि अगर ऐसे चीज़ हो यहाँ पे और यहाँ पे चतुर्भुज एक बना दें हम, ठीक है, ऐसे मान लीजिए कि हमने आपको एक यहाँ पे चतुर्भुज बना दिया, ठीक है, ऐसे कुछ भी हो यहाँ से या फिर ऐसे, तो एक इसमें फॉर्मूला एक रूल क्या होता है, अगर एक ही बेस से कोई लाइन जा रहा है, वृत्त में सट जा रहा है और फिर वो यहाँ पे आ रहा है, फिर ये भी, तो दोनों कोण आपस में बराबर होता है, ये आप दिमाग में रखिएगा। ऐसे एक ही बेस से अगर दो ठो एंगल ट्रायंगल बन रहा है तो यहाँ ऊपर वाला दोनों कोण आपस में क्या होता है, बराबर होता है।
यहाँ पे वही समझना है, यहाँ पे दिया है आपको और पूछा गया है ये वाला, पढ़ लीजिएगा इसको, चक्रीय चतुर्भुज में ये निकालना है। तो ये कैसे निकलेगा, तो आप खुद सोच सकते हैं कि मान लीजिए कि ये पूरा का पूरा क्या है, चतुर्भुज है। चतुर्भुज में एक ही बेस से ये भी ट्रायंगल है और एक ही बेस से, बेस तो यही है, ये भी ट्रायंगल है, तो ये तीस डिग्री है तो ये भी कितना होगा, तीस डिग्री आपका आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन है यहाँ पे, किसी वृत्त को दो अलग बिंदुओं पर प्रतिच्छेद करने वाली रेखा को कहते हैं। तो यहाँ वृत्त है, अब वृत्त को अगर दो बिंदु पर ऐसे प्रतिच्छेद करेगा तो ऐसे रेखा को छेदक रेखा बोलते हैं, छेद करके बाहर निकल जाता है। ठीक है, यहाँ देखिए, किसी वृत्त के बाह्य बिंदु से, एक वृत्त है, इसके बाह्य बिंदु से अगर स्पर्श रेखाएं, कितनी स्पर्श रेखाएं खींची जा सकती है, तो एक बाह्य बिंदु से दो स्पर्श रेखा खींचा जा रहा है, दूसरा तो कहीं नहीं। यहाँ स्पर्श का मतलब होता है सटना इसमें, ठीक है, और ये कभी भी सटता है तो एक ही जगह पे सटता है, लेकिन यहाँ पे ये जो चल रहा है वो काफ़ी मोटा चल रहा है, इसलिए कई जगह सटता है। लेकिन याद रखिएगा कि एक वृत्त पर अगर स्पर्श रेखा कहीं सट के जाता है तो एक ही जगह सट के जाता है। ठीक है, और यहाँ पे कितने जगह स्पर्श रेखा, तो दो जगह बाह्य बिंदु से स्पर्श करेगा। अगला क्वेश्चन है, किसी वृत्त के व्यास के दोनों सिरों पर, एक वृत्त है उसके व्यास के दोनों सिरों पर स्पर्श रेखा ऐसे गुजारा गया है। ये व्यास है, जो लाइन बीचों बीच काट दे सर्कल को, उसको क्या बोलते हैं, व्यास। और इसके दोनों सिरों पर यानी सिर पर स्पर्श रेखा गुजारते हैं तो ये लाइन दोनों कैसा होता है, तो देखिए, तो ये लाइन दोनों आपस में समानांतर होगा, दोनों का बीच का अंतर क्या है, यहाँ देख लीजिए, पूरा बीच का अंतर जितना इसमें चौड़ाई है बीच वाला उतना इसमें भी है, यानी समानांतर है। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला यहाँ पे थोड़ा सा टॉपिक आपको बताएं, किसी भी वृत्त पर कितनी स्पर्श रेखाएं खींची जा सकती है, तो ऐसे तो स्पर्श रेखा मतलब अनंत खींचा जा, जा सकता है, कई गो स्पर्श रेखा हो जाएगा, ठीक है, इसीलिए यहाँ समझ जाइएगा। वृत्त की सबसे बड़ी जीवा को क्या बोलते हैं, तो याद रखिए वृत्त की सबसे बड़ी जीवा क्या है, व्यास है। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन है यहाँ पे, यदि ओ केंद्र वाले वृत्त, ओ केंद्र वाला एक वृत्त है, ठीक है, यहाँ पे ओ मान लीजिए, इसको ओ मानते हैं हम, ठीक है, इस पर से टी ए तथा टी बी स्पर्श रेखा है, यहाँ से स्पर्श किया गया है, ठीक है, यहाँ टी से स्पर्श किया गया है, तो ये ए है और ये बी है। एक आपको बात बता दें यहाँ पर भी, ठीक है, कि जहाँ स्पर्श करता है ना वहाँ केंद्र पर यहाँ पे नब्बे डिग्री का कोण बनता है दोनों जगह, ठीक है, और यहाँ पे कितना बना है, तो यहाँ पे लिख दिया है, कितना लिखा गया है जी, सत्तर डिग्री लिखा गया है, ठीक है, स्पर्श किया है यहाँ सत्तर डिग्री है, ऐसे यहाँ नब्बे होता है, तो आप बताइए कि लिखा है कि ए ओ बी, यहाँ ए है, यहाँ बी है, और यहाँ टी है, तो बोला है ए ओ, यहाँ पे लिखा है कितना निकालना है, ए ओ बी निकालना है, ए ओ बी ये कितना होगा, ठीक है। तो जब बताइए यहाँ सत्तर डिग्री ये दिया, एक चतुर्भुज के चारों कोणों का योग होता है तीन सौ साठ, सत्तर ये हो गया, नब्बे ये हो गया, और ये भी कितना हो गया नब्बे, एगो एंगल नहीं पता है तो नब्बे नब्बे आपका कितना हो जाएगा एक सौ अस्सी, एक सौ अस्सी या सत्तर होता है दो सौ सत्तर, तीन गो को मिला के दो सौ सत्तर, तो तीन सौ साठ में से जब दो सौ सत्तर घटेगा तो एक सौ दस आपका आंसर होगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन है, छः सेंटीमीटर त्रिज्या वाला एक वृत्त के, यानी कि एक वृत्त है, वृत्त में कितना त्रिज्या है, छः सेंटीमीटर इसका लंबाई है, और इससे यहाँ पे केंद्र से दस मीटर दूर, ठीक है, यहाँ ध्यान दीजिएगा, केंद्र से दस मीटर दूर पर स्थित एक बिंदु है, ठीक है, बिंदु खींचा गया है, तो बताइए कि उसका लंबाई क्या होगा, यहाँ स्पर्श रेखा की लंबाई। तो आप बता सकते हैं यहाँ पे कि अगर हम एक वृत्त बनाएं और केंद्र से दस मीटर की दूरी पर ऐसे खींचे तो यहाँ नब्बे डिग्री का कोण बनता है, ठीक है। तो जब नब्बे डिग्री का कोण बनेगा तो आप खुद सोच सकते हैं कि ये दिया है दस और इसका त्रिज्या ये कितना दिया है आपको, ये आपको दिया है छः, तो ये लाइन निकल नहीं जाएगा, लंब निकालना है तो कर्ण में से ये आधार घटा दीजिए, तो रूट अंडर दस का स्क्वायर में से छः का स्क्वायर जब घटाइएगा तो आपका मिलेगा सौ माइनस छत्तीस is equal to चौंसठ, और चौंसठ का वर्गमूल होता है आठ, ठीक है, यानी कि इसका लंबाई हो जाएगा आठ। अगला देखिए, अगला है, यहाँ पे थोड़ा सा इसको आपको पतला कर लें ऐसे, ठीक है। अब देखिए, यदि कि यदि बिंदु ओ क्यू से एक वृत्त पर स्पर्श रेखा खींचा जाता है, मान लीजिए कि एक वृत्त है, कहीं क्यू बिंदु एक मान लेते हैं, इससे स्पर्श रेखा ऐसे हमने खींच दिया, जहां स्पर्श होता है वहां नब्बे डिग्री बनता है। अब बोला जा रहा है कि स्पर्श रेखा की लंबाई कितना है, चौबीस है, तथा क्यू से केंद्र की दूरी कितना है, पच्चीस है, ठीक है, यानी कि ये है पच्चीस और ये है स्पर्श रेखा की लंबाई चौबीस। तो बोला है कि ये त्रिज्या ना है, ये कितना होगा, तो पच्चीस के स्क्वायर में से आप चौबीस के स्क्वायर घटा दीजिए, जितना आएगा वही आपका आंसर हो जाएगा। ट्राई कीजिए, आप खुद ट्राई कर सकते हैं, लेकिन जब पच्चीस का स्क्वायर कीजिएगा तो आपका कितना हो जाएगा, लगभग आपको आएगा पच्चीस का स्क्वायर छः सौ पच्चीस माइनस चौबीस का स्क्वायर होता है पाँच सौ छिहत्तर, ये घटाइएगा तो आपको हो जाएगा फोर्टी नाइन, और फोर्टी नाइन का वर्गमूल होता है सेवन, आपका आंसर इसमें सेवन आएगा, ठीक है, ये सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, दो भिन्न दो भिन्न त्रिज्या वाले वृत्त हमेशा समरूप होते हैं, तो होता ही है। मान लीजिए कि दो वृत्त है और उसका त्रिज्या अलग अलग है, भिन्न भिन्न त्रिज्या है ना, मान लीजिए कि ये त्रिज्या छोटा वाला त्रिज्या का छोटा वृत्त, बड़ा वाला त्रिज्या का बड़ा वृत्त, तो ये दोनों आपस में समरूप होते हैं। बताइए एक ही रूप का है कि नहीं, ये सर्वांगसम नहीं है। सर्वांगसम का मतलब एकदम सेम टू सेम, इसका अंग अंग समान होता है, अंग तो है नहीं, ये बड़ा है और ये छोटा है, लेकिन रूप तो सेम है ना, ये भी गोल है ये भी गोल है, तो रूप सेम है उसे समरूप कहते हैं। त्रिज्या अलग होने से समरूप हो जाता है आदमी। यहाँ देखिए, किसी वृत्त की स्पर्श रेखाएं उसे कितने मतलब डैश बिंदुओं पर प्रतिच्छेद करती हैं, तो बताइए कि किसी वृत्त का स्पर्श रेखाएं उसे कितने बिंदु पर प्रतिच्छेद करेगा। तो देखिए ऐसे वृत्त है, ऐसे स्पर्श रेखा अगर हम करते हैं तो वृत्त पर मात्र एक जगह ही बताया थे सटता है, यानी एक बिंदु पर प्रतिच्छेद करता है। अगला क्वेश्चन है, यहाँ पे देखिएगा, यदि एक बिंदु P से O केंद्र वाला किसी वृत्त पर, यानी एक यहाँ पे है O केंद्र वाला एक वृत्त है और P से यहाँ पे एक स्पर्श रेखा खींचा गया है P से, जो कि एक है यहाँ पे A और ये B, P A और P B स्पर्श रेखा है, और जहाँ पे ये झुका हुआ है ये अस्सी डिग्री के कोण पर झुका है। तो आपको एक चीज़ हम बताए थे कि जहाँ स्पर्श होता है वहाँ नब्बे डिग्री बनता है और ये है अस्सी, चतुर्भुज है क्योंकि इसमें चार गो भुजा है, तो चतुर्भुज के चारों कोणों का योग तीन सौ साठ होता है, तो अस्सी नब्बे और नब्बे, तो नब्बे और नब्बे कितना होता है आपका, नब्बे नब्बे हो जाएगा एक सौ अस्सी, एक सौ अस्सी में आप फिर अस्सी जोड़िएगा तो ये हो जाएगा जीरो आठ आठ सोलह, ये हो जाएगा दो, दो सौ साठ, ठीक है। पूरा तीनों को जोड़ने पर आया दो सौ साठ। अब तीन सौ साठ में से जब दो सौ साठ घटाइएगा तो आपका आएगा सौ। अब पूछा गया है आपको कौन सा एंगल, ये वाला एंगल पूछा गया है, ये वाला, ठीक है, आधा एंगल। तो जाहिर सी बात है जब भाई पूरा हो जाएगा सौ तो आधा होगा पचास, ठीक है। तो आपका यहाँ पढ़ के देख लीजिएगा, आपका पचास आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, किसी वृत्त के बाह्य बिंदु से, मान लीजिए कि एक वृत्त है और वृत्त के बाह्य बिंदु से कितनी स्पर्श रेखाएं खींचा जा सकता है, तो बाहर के बिंदु से यहाँ एक ये खींच सकते हैं और एक ये, यानी कि दो स्पर्श रेखाएं खींची जा सकती है। आज का लास्ट क्वेश्चन है, गौर से देखिए, और ये भी काफी इंपॉर्टेंट है, कई बार ये पूछा गया है प्रीवियस ईयर में, और आपके देखिएगा गाइड में भी इस टाइप का बहुत सारा क्वेश्चन दिया है, उसी का निचोड़ है ये। यहाँ देखिए, यदि तीन सेंटीमीटर त्रिज्या वाला एक वृत्त पर खींची गई दो स्पर्श रेखाएं साठ डिग्री का कोण बनाती है, तो साठ डिग्री के कोण पर झुकती है, तो प्रत्येक के स्पर्श रेखा की लंबाई कितना होगा, ठीक है, ये निकालना है। यानी कि एक त्रिज्या है जो तीन सेंटीमीटर त्रिज्या वाला है, और ये क्या है कि वृत्त पर खींची गई दो स्पर्श रेखा है, मान लीजिए कि ये दो गो स्पर्श रेखा है जो साठ डिग्री के कोण पर, जो कि ये तीन सेंटीमीटर है, तो जाहिर सी बात है ये ऐसे करेंगे तो ये कितना हो जाएगा, आधा हो जाएगा। अब पूछा जा रहा है स्पर्श रेखा की लंबाई, ठीक है, तो मान लीजिए कि ये निकालना है, आपको दिया है यहाँ पे साठ डिग्री, जब साठ डिग्री में टेन साठ का मान आप निकालिएगा तो क्या होगा, लंब बटा आधार होगा, ठीक है, आपको ट्राइगोनोमेट्री में पढ़े होंगे, तो यहाँ पे आधार दिया है, यही ना नहीं दिया है, तो इससे ही निकल जाएगा। साइन साठ का मान आप भर दीजिएगा, तो यहाँ पे तीस का मान भरिएगा, क्योंकि अब आधा हो गया, पूरा साठ था, आधा हो गया तो तीस, और उस हिसाब से आपका आंसर निकल के आ जाएगा, ठीक है। वैसे आपका आंसर आएगा तीन रूट तीन, हम आपको बता दे रहे हैं, आप इसको खुद से सॉल्व कर लीजिएगा। तो उम्मीद करते हैं कि आपको ये समझ में आया होगा। तो गौर से देखेंगे, ये क्वेश्चन छूट गया था, हमको लग रहा है कि क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है इसीलिए इसमें इसमें इसको डाल दिए हैं, ठीक है। टेन अल्फा प्लस बीटा यानी रूट थ्री है, और यहाँ पे tan alpha equal to one by root three है, तो टेन बीटा का मान निकालना है। यहाँ से आप देख सकते हैं ये टेन के टर्म में किसका मान होता है, तो टेन अल्फा बराबर होगा टेन थर्टी का मान होता है तीस डिग्री, टेन से टेन कट जाएगा, अल्फा बराबर कितना आया थर्टी डिग्री, ये आप याद रखेंगे। ये टेन के टर्म में होता है टेन साठ का मान, टेन से टेन कट जाएगा, यहाँ अल्फा प्लस बीटा बराबर कितना आया साठ डिग्री। अल्फा का मान कितना है तीस, प्लस बीटा नहीं पता इक्वल टू साठ, इधर भेजिए घटा दीजिएगा, साठ में से तीस जाएगा ये, तो बीटा बराबर कितना हो जाएगा तीस डिग्री, यानी बीटा का मान कितना आया तीस डिग्री आया। और यहाँ टेन बीटा निकालना है तो टेन बीटा का मान तीस, वन बटा रूट तीन होता है, आपका ऑप्शन सी सही हो जाएगा। इंपॉर्टेंट लगा इसीलिए बता दिए। यहाँ देखिए, यहाँ क्वेश्चन है कोण थीटा वाले त्रिज्या खंड का क्षेत्रफल, तो त्रिज्या खंड का क्षेत्रफल होता है थीटा बटा तीन सौ साठ पाई आर स्क्वायर, आपका ये सही हो जाएगा। ठीक है, अगला देखिए, ये इंपॉर्टेंट है, आप याद कर लीजिएगा, थीटा बटा तीन सौ साठ पाई आर स्क्वायर. ठीक है, और ये क्यों होता है तो ये भी थोड़ा सा जान लीजिए। मान लीजिए कि ये सर्कल है, सर्कल में ऐसे हमने त्रिज्या द्वारा खंडित क्षेत्रफल को त्रिज्या खंड बोलते हैं, तो ये त्रिज्या द्वारा मान लीजिए खंड को हम बाहर इसको निकाल दिए, ठीक है, और इसके बाद से बोला इसका क्षेत्रफल कितना होगा, तो पूरा होता है तीन सौ साठ, लेकिन इसमें से ये थोड़ा सा एंगल हम वाला निकाले हैं हिस्सा, ठीक है, ये वाला थोड़ा सा एंगल वाला, तो इसीलिए हम तीन सौ साठ तो पूरा होता है, लेकिन थीटा निकाले हैं इसीलिए थीटा बटा तीन सौ साठ। आइए पूरा किस में से कटा है, वृत्त में से ना, तो इसका होता है pi r square, pi r square में से हम लोग थीटा निकालें, इसीलिए थीटा बटा तीन सौ साठ पाई आर स्क्वायर. अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन यहाँ पे है, देखिए ध्यान से समझिएगा, किसी घन का आयतन दिया है एक सौ पच्चीस, तो उसका पूछा है कि पृष्ठीय क्षेत्रफल, तो पहले घन का आयतन का फॉर्मूला क्या होता है, आयतन का फॉर्मूला होता है यहाँ पे भुजा क्यू, भुजा का पावर तीन, आयतन कितना दिया है एक सौ पच्चीस बराबर भुजा क्यू, ठीक है, ये भुजा क्यू को भेजेगा तो रूट में यहाँ तीन हो जाएगा एक सौ पच्चीस, एक सौ पच्चीस को जब बाहर निकालिएगा, ठीक है, तो पाँच होगा, यानी भुजा बराबर कितना आएगा पाँच। जब भुजा बराबर पाँच आएगा तो इसका पृष्ठीय क्षेत्रफल होता है सिक्स इंटू भुजा स्क्वायर, तो भुजा कितना था पाँच का स्क्वायर, ये पचास पच्चीस हो जाएगा, अब पच्चीस छः कितना होता है एक सौ पचास, ऑप्शन सी आपका सही हो जाएगा। अब यहाँ देखिए अगला क्वेश्चन है चार नंबर, ठीक है, चार नंबर जो क्वेश्चन है, आर त्रिज्या वाले गोला का आयतन क्या होता है, तो वैसे त्रिज्या तो आर ही होता है, तो आर त्रिज्या वाले गोला का आयतन होता है चार बटा तीन पाई आर क्यू, ये याद रखेंगे आप लोग, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, चार बटा तीन ही याद रखेंगे, तीन बटा चार <coughs> नहीं बोलेंगे। पांच नंबर क्वेश्चन है, गौर से समझते चले गए इस सब क्वेश्चन को। यहाँ लिख रहा है क्वेश्चन, थोड़ा सा मिस्टेक इधर उधर हो गया। यदि एक शंकु की त्रिज्या चौदह सेंटीमीटर और इसकी तिर्यक ऊंचाई कितना है पंद्रह सेंटीमीटर है, तो शंकु का संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल क्या होगा। यानी आपको आर बराबर शंकु का कितना दे दिया है चौदह, और तिर्यक ऊंचाई यानी एल इसको कहते हैं, तिर्यक ऊंचाई, जैसे ये शंकु हो गया, शंकु की ये वाली जो तिरछा ऊंचाई होती है इसको एल बोलते हैं, तो ये आपको दे दिया है पंद्रह, यहाँ से जो बीच में त्रिज्या होता है ये चौदह दे दिया है, और संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल होता है इसका होता है पाई आर एल इस प्लस कितना हो जाएगा पाई आर स्क्वायर, कॉमन लीजिएगा तो हो जाएगा पाई आर कॉमन होगा एल प्लस are. ये आपका ओरिजिनल फार्मूला होता है pi r plus L plus R. इसमें आप वैल्यू पुट कर दीजिएगा, आपको जब वैल्यू पुट कीजिएगा पाँच नंबर में तो आप इसको सॉल्व करने के बाद से कितना आंसर आएगा यहाँ देख सकते हैं बारह छिहत्तर आएगा, ठीक है। पाई का मान भरिएगा बाईस बटा सात, आर का मान जो दिया है चौदह वो भरिएगा, एल प्लस आर, एल आपको दिया ही है पंद्रह, और इसको सॉल्व कीजिएगा तो आएगा बारह छिहत्तर, ठीक है। अगला छः नंबर क्वेश्चन देखिए, छः नंबर क्वेश्चन है, एक घनाभ की लंबाई चौड़ाई और ऊंचाई दे दिया यहाँ पे तीनों, इसका विकर्ण पूछ रहा है। तो घनाभ का विकर्ण क्या होता है, लंब स्क्वायर प्लस आधार स्क्वायर प्लस माने ऊंचाई वाला स्क्वायर, लंब चौड़ाई और ऊंचाई वाला स्क्वायर, ठीक है। तो यहाँ तीनों भरिएगा तो पहले तो दस का स्क्वायर होगा, तो दस नहीं सौ होता है, उसके बाद से आठ का स्क्वायर, आठ अट्ठाईस चौंसठ, छः का स्क्वायर प्लस में छत्तीस, सबको जोड़ने पर आएगा दो सौ, और दो सौ का वर्गमूल होता है दस रूट दो, आपका ऑप्शन ए सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन है, आप मेरे बातों को गौर से सुनिएगा क्योंकि इसमें थोड़ा सा अगर लिखने में आपको समझ में नहीं आ रहा है तो बातों को सुनिएगा तो समझ में आ जाएगा। एक धातु का घन, घन है ध्यान रखिएगा, जिसकी भुजा है एक सेंटीमीटर, इसको खींच करके चार मिलीमीटर का यानी कि चार एम एम का एक व्यास वाला तार बनाया जाता है। आप बताइए कोई भी चीज़ हो, किसी भी आकार का हो, मान लीजिए कि अभी ये फिलहाल में घन इस आकार इस टाइप का है, और इसी को खींच करके एक हम लोग गोल बेलनाकार ऐसे बना रहे हैं, क्या तार बना रहे हैं, तो ये दोनों का आयतन सेम होगा। यानी अंदर जितना भी जगह, अंदर आयतन किसको कहते हैं, जो अंदर जगह होता है उसको आयतन कहते हैं। सपोज मान लीजिए कि एक एक लीटर का लोटा है, ठीक है, और एक एक लीटर का गिलास है या फिर थाली है, तो जाहिर सी बात है कि देखने में तो लगेगा कि थाली में पानी ज़्यादा अटेगा या फिर गिलास में ज़्यादा अटेगा, लेकिन रहेगा वो दोनों बराबर, क्योंकि अंदर तो दोनों एक ही लीटर का ना है, तो एक ही लीटर पानी किसी में भी ज़्यादा नहीं आएगा, लेकिन देखने में लगता है। तो इस हिसाब से ये दोनों का आयतन क्या होगा, बराबर होगा। और जब ये दोनों का आयतन बराबर होगा तो यहाँ हम लोग इसका दोनों का आयतन बराबर करके निकाल सकते हैं। यानी घन का आयतन होता है कितना होता है, भुजा क्यू, ठीक है, तो भुजा क्यू हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे एक मिनट थोड़ा सा इसको हटा दें, हाँ अब देखिए हो जाएगा यहाँ पे भुजा क्यू, ठीक है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं तार का आयतन है, बेलनाकार है ना, उसका आयतन होता है पाई आर स्क्वायर एच. भुजा क्यू यानी एक दिया है, इसका भुजा एक का क्यू एक ही हो जाएगा, और पाई यहाँ पे छोड़ दीजिए, आर का मान आपको कितना दिया है, तो देखिए आर यहाँ पे दिया है, व्यास दिया है फोर फोर मिलीमीटर, तो इसको त्रिज्या में बदलिएगा तो दो एम एम हो जाएगा। एम एम को हम लोग अगर सी एम में बदलेंगे तो दस से भाग करेंगे तो यहाँ हो जाएगा पॉइंट दो सी एम, यानी कि यहाँ पे हम लोग भरेंगे पाई और यहाँ पे भरेंगे इसका त्रिज्या जीरो पॉइंट टू का स्क्वायर, और एच नहीं भरेंगे, इसको जब सॉल्व करेंगे इधर भेज करके तो आपका आंसर यहाँ पे आएगा, ठीक है। मिला जुला के अगर यहाँ पे देखें तो यहाँ आना चाहिए आपको पाई से पाई आपका कट जाएगा, तो ये हो जाएगा पच्चीस बट्टा पाई आपका आंसर होगा, ठीक है।
ये दिमाग में आप सॉल्व कर लीजिएगा। फार्मूला हम आपको बता दिए हैं दोनों का, बस वॉल्यूम दो, देखिए दोनों का आयतन बराबर करके जो वैल्यू है भर लीजिएगा और कटा लीजिएगा, आपका आंसर आ जाएगा। ठीक है, अगला ये थोड़ा सा समझ लीजिए, गोले के संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल कितना होता है, तो फोर पाई are square होता है। अगर गोले के अर्ध पृष्ठीय क्षेत्रफल बोले, ठीक है, अर्ध क्षेत्रफल, अर्ध पृष्ठीय क्षेत्रफल, तो याद रखिएगा आप इसका आधा कीजिएगा तो टू पाई are square होगा। अगर यही गोले का अर्ध पृष्ठीय क्षेत्रफल माने संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल, यानी कि गोले के अर्ध गोले के संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल बोले तो थ्री पाई are square, यानी कि ये मान लीजिए कि आधा गोला हो गया। ठीक है, तो आधा गोले का संपूर्ण बोले तो आधा का होता है, पूरा का कितना था, पूरा गोला का था फोर पाई स्क्वायर, तो आधा का हो गया दो पाई are square. लेकिन देखिए जब गोला को काटते हैं तो नीचे भी ये गोल बनता है, तो इसका भी होता है पाई are square. तो आधा गोला का पूरा का क्षेत्रफल पूछेगा, संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल, तो थ्री पाई are square है, सिर्फ अर्ध गोला का पृष्ठीय क्षेत्रफल तो टू पाई are square. गौर से समझेंगे इस क्वेश्चन को। एक बेलन और शंकु के आधार की त्रिज्या, यानी दोनों का त्रिज्या, ए का त्रिज्या दिया है कितना यहाँ पे तीन और शंकु का त्रिज्या चार, बेलन का ऊंचाई दो और शंकु का ऊंचाई यहाँ पे तीन। तो पूछ रहा है कि आयतन का दोनों का यहाँ होगा, शंकु भी होगा, शंकु और बेलन के आयतन का अनुपात क्या होगा, तो डायरेक्ट हम अनुपात ही निकालते हैं। यहाँ पे देखिए बेलन का आयतन कितना होता है, तो बेलन का आयतन होता है पाई are square H, और शंकु का आयतन होता है एक बट्टा तीन pi r square h. Pi से पाई खत्म, ये ऊपर नीचे ये तीन चला जाएगा ऊपर, यानी हो जाएगा तीन इंटू are इसका कितना है तो तीन है। देखिए पहला वाला का आर कितना है तीन है, तो तीन का स्क्वायर है, एच कितना है तो दो है। ठीक है, अब बट्टा यहाँ देखिए इसका है शंकु का आर कितना है तो आर इसका है चार का स्क्वायर, और इसका ऊंचाई कितना है तो इसका ऊंचाई तीन है। ठीक है, यहाँ हो जाएगा थ्री इंटू तीन थ्री का नौ इंटू टू, और यहाँ पे हो जाएगा चार चौका सोलह इंटू तीन, तीन से तीन का हो जाएगा कट जाएगा यहाँ पे। ठीक है, जब तीन से तीन कट जाएगा और ये कटे दो अट्ठे सोलह, नौ बट्टा आठ आया, यानी कि इसका आंसर हो जाएगा नौ अनुपात आठ। ठीक है, यहाँ उम्मीद कर रहे होंगे कि आपको समझ में आ रहा होगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है दो बेलन की त्रिज्या दिया है, यहाँ पे बोलना दोनों बेलन है, पहला वाला का त्रिज्या इतना, दूसरे का त्रिज्या इतना, पहला वाला बेलन की ऊंचाई तीन और दूसरे वाले की ऊंचाई, पहला वाले का पाँच और दूसरे वाले का तीन। तो पूछा गया है कि इसका आयतन कितना होगा, तो पहले बेलन का आयतन अनुपात पूछा है ना, तो दूसरे बेलन का आयतन क्या होता है formula, pi r square h, और यहाँ पे पाई are square H. ठीक है, ये कितना दिया है इसका आयतन दोनों का, तो आयतन निकालना है, पाई से पाई पहले काट दो। पहला वाला त्रिज्या कितना है, यानी बचा यहाँ पे आर स्क्वायर एच और आर स्क्वायर एच, ये थोड़ा सा आप देख लीजिएगा। पहला वाला मान लीजिए कि ऐसे लिखते हैं आर स्क्वायर एच और आर स्क्वायर एच, पहला वाला का त्रिज्या है एक का स्क्वायर और पहला वाला का ऊंचाई पाँच। उसी तरह पहला दिया है इसमें तो और दूसरा वाला का कितना त्रिज्या है दो का स्क्वायर और ऊंचाई में तीन, ठीक है। यहाँ पे हो जाएगा पाँच, ये हो जाएगा दो दूना चार इंटू तीन, पाँच ब चार तीन बारह, पाँच अनुपात बारह आपका होगा, यानी आपका आंसर क्या होगा, पाँच अनुपात बारह। अगला क्वेश्चन दस नंबर देखिए, दस नंबर क्वेश्चन है, एक घन का संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल दो सौ सोलह है तो इसका आयतन क्या होगा। तो आयतन निकालने के लिए सबसे पहले हमको आर पता होना चाहिए। तो घन का संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल कितना होता है, फॉर्मूला होता है छः गुणे भुजा स्क्वायर, याद रखिएगा। क्षेत्रफल कितना दिया है, दो सौ सोलह दिया है, छः गुणे भुजा स्क्वायर, ठीक है। ये कटाइए तो हो जाएगा छत्तीस अट्ठारह, तीन बचेगा, छः का छत्तीस, इधर छत्तीस बचा, इधर भुजा स्क्वायर बचा, स्क्वायर जाएगा छत्तीस पर तो रूट हो जाएगा, छत्तीस का वर्गमूल होता है छः, यानी भुजा बराबर कितना आया छः। जब भुजा बराबर आपका छः आया तो यहाँ पे आप घन का आयतन क्या होता है, तो आप देख सकते हैं कि घन का आयतन होता है भुजा क्यू। अब भुजा कितना है छः, तो भुजा क्यू यानी कि छः का क्यू, छः का हो जाएगा छत्तीस, और छत्तीस छक शायद दो सौ सोलह होता है, ठीक है। आपका आंसर डी हो जाएगा, यानी छत्तीस छक दो सौ सोलह ही होगा, ठीक है। यहाँ ग्यारह नंबर क्वेश्चन देखेंगे हम लोग, समान ऊंचाई वाले दो बेलनाकार आयतनों का अनुपात दिया, यानी कि दो गो ये बेलन है और दोनों का ऊंचाई एकदम क्या है, बराबर है। यहाँ पे बराबर ऊंचाई दिया है लेकिन इसका आयतन दिया है अलग अलग, ठीक है। इसका आयतन कुछ अलग होगा, इसका आयतन कुछ अलग होगा। तो एक काम करते हैं, बेलन का आयतन क्या होता है, pi r square h, pi r square h, अब बटा में हो जाएगा पाई आर स्क्वायर एच, ठीक है। आयतन दिया है नौ बटा सोलह लिख देते हैं, अनुपात में दिया। पाई से पाई खत्म हो जाएगा, एच समान है क्योंकि ऊंचाई समान तो कट जाएगा, ये वाला दोनों स्क्वायर जाएगा इधर तो हो जाएगा रूट में, तो नौ का रूट में होगा तो एक होता है तीन, इसका होता है चार, यानी एगो आर बराबर कितना आया तीन और एक आर बराबर आया चार, तीन चार ले जाके भर देना है किसमें, बेलन के पृष्ठीय क्षेत्रफल पूछा है ना, तो बेलन का पृष्ठीय क्षेत्रफल होता है टू पाई आर एच और two pi r h, two pi r two pi r h से एच खत्म क्योंकि ऊंचाई समान है। यहाँ पे भरिएगा एक का तीन एक का चार, यहाँ पे हम ला के भरे तो तीन अनुपात चार, इसका आंसर ऑप्शन ए सही है, ठीक है। बारह नंबर क्वेश्चन देखिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। आर त्रिज्या वाले बेलन का वक्र पृष्ठ का क्षेत्रफल कितना होता है, तो बेलन का वक्र पृष्ठ होता है टू पाई आर एच। तो उम्मीद कर रहे हैं कि आपको समझ में आया होगा। क्वेश्चन में समझेंगे, ये सब क्वेश्चन प्रीवियस ईयर का है, आपको पहले ही बता चुके हैं। अगर ये आपको वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़, अच्छा लगे तो तो भी कमेंट कीजिए और बुरा लगे तो वो भी कमेंट कीजिए, ठीक है, क्योंकि इस वीडियो को बनाने में काफ़ी मेहनत लगा है। यहाँ देखिए बाबू, अगला क्वेश्चन है, ध्यान से और गौर से देखिए और क्वेश्चन को रट जाइएगा। यहाँ पे लिखा है इसका बहुलक निकालना है। बहुलक का मतलब जो बहुत बार आए, इसमें बताइए कौन कौन सा संख्या बहुत बार आया है। तो यहाँ देखिए सात एक बार, दो बार, तीन बार, ठीक है। यहाँ पे तीन एक ही बार आया है, ठीक है, सात आया है कितना, तीन बार, चार आया है, चार भी एक ही बार आया है, दो आया है, यानी कि यहाँ पे आपका बारह बहुलक क्या हो जाएगा, सेवन हो जाएगा, क्योंकि सेवन ही सबसे ज़्यादा बार आया है। ठीक है, जो बहुत बार आया उसे बहुलक कहते हैं। ठीक है, यहाँ फिर वही क्वेश्चन लगा, किसी बारंबारता का बहुलक क्या होता है, तो जो संख्या अधिक बार आता है उसे ही तो कहते हैं हम लोग क्या, बहुलक। यहाँ देखिए माध्यिका हम निकालते हैं, माध्यिका, इस संख्या का माध्यिका क्या होगा, तो सबसे पहले संख्या को अवरोही या अवरोही आरोही क्रम में सजाते हैं, यानी कि कहने का मतलब है कि असेंडिंग या डिसेंडिंग ऑर्डर में सजाते हैं। जब इसको सजाइएगा तो होगा एक दो तीन चार पाँच छः सात, ठीक है, और उसके बाद कै गो संख्या है ये, एक दो तीन चार सात गो संख्या है, तो एन का मान यहाँ पे हो जाएगा कितना, सात। और यहाँ सात एक क्या है, ऑड नंबर यानी विषम संख्या है, तो इसका माध्यिका का फॉर्मूला होता है एन प्लस वन बटा टू, एन यानी सात प्लस वन बटा टू, सात और एक आठ बटा दो, कटाइएगा तो कितना होगा, चार होगा, यानी कि चार नंबर पे जो संख्या होगा वही माध्यिका होगा। तो चार नंबर पे संख्या कौन होगा, एक दो तीन चार, चार नंबर पे चार ही आ रहा है, आपका ऑप्शन सी सही हो जाएगा, इसे माध्यिका कहते हैं। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन है कि प्रथम पांच पूर्ण संख्याओं का माध्य ज्ञात कीजिए। तो पूर्ण संख्या किसको कहते हैं, जो जीरो से शुरू हो, ठीक है, और लगातार पांच को बोला है, तो जीरो एक दो तीन चार पाँच, और माध्य निकालने, माध्य निकालिए या फिर एवरेज निकालिए, दोनों बात एक ही है। ठीक है, तो कैसे निकालते हैं, सब संख्या को जोड़ दीजिए, जितना संख्या है उतना से भाग दे दीजिए। तो सबको जोड़िएगा, जब सबको जोड़े तो पाँच और चार एक दो तीन चार पाँच छः हो गया जी, छः नहीं होगा, आपको पाँच ही तो लेना है, तो जीरो से लेकर के चार तक पाँच को हो जा रहा है, चार तीन सात, सात और दो नौ और एक दस, अब बाटा में कितना पाँच, क्योंकि टोटल संख्या पाँच हो गया, पाँच दूना दस, आपका आंसर दो हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, संचयी बारंबारता जो होता है उसका जो वक्र कहलाता है वो क्या कहलाता है, तोरण होता है, इसे तोरण कहते हैं, टेढ़ी लाइन तोरण। ठीक है, याद रखिएगा, वक्र माने तोरण होता है। देखिए यहाँ पे क्वेश्चन जो है, यहाँ लिखा है यदि x ये दे दिया है और इसका क्या बोला है कि x का मान निकाला, इसका माध्य भी दे दिया, तो माध्य में बताए थे कि सबको जोड़िए, एवरेज जैसा है, तो यानी माध्य बराबर लिख दे रहे हैं यहाँ पे x plus तीन प्लस चार प्लस पाँच, और टोटल संख्या कब है, चार गो है, तो चार लिख दीजिए। माध्य कितना दिया है, चार बराबर पाँच चार नौ तीन बारह प्लस एक्स, अब बटा में चार, जब बीच में बराबर तो तिरछा तिरछी गुणा होता है, तो हो जाएगा चार चौका सोलह बराबर बारह प्लस एक्स, प्लस में है बारह एन आएगा तो माइनस में हो जाएगा, और यहाँ पे हो जाएगा सोलह में से बारह जाएगा, घटाओगे तो चार होगा, यानी एक्स बराबर कितना आएगा आपका चार। यहाँ पे देख लीजिएगा ऑप्शन कौन सा सही है, एक्स बराबर चार। अगला क्वेश्चन है इसका परिसर निकालना है, तो परिसर किसको कहते हैं, ध्यान से समझिएगा, यानी कि सबसे इसमें बड़ा संख्या और सबसे छोटा संख्या को घटा दीजिए तो उसी को परिसर बोलते हैं। तो सबसे बड़ा संख्या इसमें तथा तीस है, तो सबसे बड़ा संख्या यहाँ पे क्या है, तीस है, और सबसे छोटा संख्या यहाँ पे नौ है, तो देखिए तीस में से नौ घटेगा इक्कीस, आपका परिसर इक्कीस हो जाएगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिए, यहाँ लिख दिए तोरण खींचने के लिए वर्ग अंतराल होना चाहिए, अपवर्ती होना चाहिए। यहाँ अगला है, देखिए इसका क्या करना है, यहाँ पे सिक्स इतना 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 का क्या निकालना है, बहुलक हो सकता है। तो देखिए एक्स यहाँ ऐसे ही लिखा गया है बहुलक। यहाँ देखिएगा एक चीज मिलाइएगा, चार कितना बार है, एक बार, दो बार, तीन बार है, और यहाँ पे छः भी है, एक बार, दो बार और तीन बार, यानी दो दो ठो नंबर बराबर अंक में है, तो ये दोनों बहुलक हो जाएगा। ये नहीं कि एक ठो होगा, दोनों बराबर है और सब दो से तीन से कम है, इसीलिए दोनों क्या हो जाएगा, बहुलक बहुत बार है। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन है चरों यानी कि चरों को आरोही या अवरोही क्रम में सजाने सजाने रखने पर रखने वाले बीच का चर का मान कहलाता है। तो अवरोही में सजाइए चाहे आरोही में सजाइए, उसको हम लोग क्या बोलते हैं, चर को माध्यिका बोलते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, हम लोग जब बारंबारता पढ़े थे तो उसमें हम लोग देखे होंगे कि वर्ग अंतराल कैसे निकलता है, यानी कि दोनों ए और बी के वर्ग चिन्ह को जोड़ दीजिए और बट्टा में टू कर दीजिए तो आपका वर्ग अंतराल का चिन्ह निकलता है। ठीक है, यहाँ देखिए किसी वितरण के माध्यम बहुलक, और ये फार्मूला आप पढ़े होंगे शुरू में क्वेश्चन आप जब पढ़े होंगे तो यही फार्मूला था, बहुलक बराबर थ्री माध्य माइनस टू, थ्री माध्यक माइनस टू माध्य। तो उम्मीद करते होंगे कि आपको समझ में आया होगा। तो यहाँ पे जो हम लोग क्वेश्चन देखेंगे ये बहुत ही मज़ेदार है और लेसन में इंटरेस्टिंग है और बहुत आसान है। ठीक है, देखिए कैसे यहाँ परीकता जो चैप्टर है इसमें सिर्फ जानना चाहिए बस घटना होने की परीकता, नहीं होने की परीकता। मान लीजिए कि आप थोड़ा देर के लिए समझिए कि आप यहाँ से आपके मान लीजिए कोई दुश्मन घर जा रहे हैं, तो घर जा रहे हैं, आज जाते ही उसको एक्सीडेंट हो गया, तो एक्सीडेंट हो गया तो यहाँ पे दो गो घटना होगा, ये तो बाबू या तो दुनिया से चले जाएंगे, ठीक है, पहला घटना या तो मर जाएंगे नहीं तो बच जाएंगे, तो दो गो ना घटना होगा, या तो बच जाएंगे नहीं तो मर जाएंगे, यानी घटना टोटल कितना हुआ दो, यानी टोटल घटना आपका हो गया दो। अब पूछ दिया जाए कि एक्सीडेंट होने के बाद मरने की प्रायिकता निकालिए, तो बताइए दो गो घटना में अगर एक गो घटना हो रहा है तो जो घटना होता है उसे ऊपर और टोटल कंडीशन का गो है, संभावना था दो गो का, तो देखो प्रायिकता का मतलब संभावना होता है, तो दो गो संभावना था लेकिन क्या हो गए बेचारे मर गए अगर, तो एक ही बार ना दोनों घटना में से कोई एक होगा, तो जो घटना होगा उससे ऊपर और टोटल दो गो घटना नीचे, इसका एक बटा दो आंसर हो जाएगा। यानी कि अगर घटना होगा तो एक ही घटना संभव हो सकता है कभी भी, दो कंडीशन में एक ही, और नहीं होगा तो भी एक ही वो घटना होता है। मान लीजिए कि नहीं मरे तो अच्छा बात है ना, दो कंडीशन था मरेंगे कि बचेंगे, उसमें अगर बच गए तो दोनों में से एक वही को ना बात हुआ, तो वही हो जाएगा। यहाँ पे समझिएगा, यहाँ कह रहा है कि यदि ई कोई घटना हुआ है, कोई घटना हुआ है ई, ठीक है, तो यहाँ पी और पी ई डैश का मान क्या होगा यहाँ पे, तो इसका मतलब होता है घटना नहीं होने की संभावना। तो घटना हुआ है तो घटना हुआ है तो एक बार हुआ होगा, और नहीं हुआ है तो एक बार नहीं हुआ तो जीरो, तो एक प्लस जीरो आपका आंसर कितना हो जाएगा एक, ठीक है। लेकिन एक और कंडीशन होता है, मान लीजिए कि एक ये थैला है, इसमें आप दो गो रेड बॉल डाले हैं, रेड बॉल दो गो और तीन गो ब्लैक बॉल डाले हैं, ठीक है, तो टोटल मिला के पांच गो बॉल डाले। अगर हम पूछे कि बताइए कि हरा बॉल की प्रायिकता क्या है, तो इसमें तो संभव ही नहीं है, इसमें तो बॉल ही नहीं है हरा, तो इस टाइप के प्रायिकता क्या हो जाता है, जीरो हो जाता है, क्योंकि ये घटना संभव ही नहीं है। अब डालेंगे लाल और ये ब्लू या ब्लैक जो भी डालेंगे तो हरा इसमें कहाँ से होगा, तो ये घटना संभव ही नहीं है, ठीक है। तो इसका जिसका जो घटना संभव नहीं है उसका प्रायिकता जीरो होता है, या फिर घटना कभी माइनस में भी नहीं होता है। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन है एक संभव असंभव घटना होने की प्रायिकता क्या है। तो असंभव घटना होने की प्रायिकता क्या होती है, तो वो जीरो होती है। जो संभव नहीं है तो वो जीरो होगा ना। अब से अभी ये बताया था कि लाल काला था और ग्रीन अगर पूछ दे रहे हैं तो ये तो असंभव है, तो जीरो हो जाएगा। यहाँ देखिए किसी घटना की प्रायिकता अधिकतम कितनी होती है, तो अधिकतम वो एक बार ही होता है। बताए थे या तो मरेंगे नहीं तो बचेंगे, दोनों कंडीशन एक साथ नहीं हो सकता है, मरना और बचना दोनों, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन है कि किसी घटना ई के लिए सही है, तो ई के लिए सही है यानी वो घटना अगर हो रहा है तो वन हो जाएगा, एक ही बार घटना होता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है यदि यानी कि किसी घटना की प्रायिकता नहीं होती है तो माइनस में कभी भी घटना नहीं होता है, ठीक है। और निश्चित घटना एक ही बार होता है, निश्चित घटना की प्रायिकता एक होता है, घटना घटेगा नहीं तो नहीं घटेगा। अगला क्वेश्चन है एक सिक्का को एक बार उछाला गया है, तो या तो एक बार उछालेगा तो या तो हेड आएगा नहीं तो टेल आएगा, यानी या तो चीत आएगा नहीं तो पट आएगा, यहाँ दिमाग में रखिएगा। तो चीत आए चाहे पट आए, अगर यहाँ पे पूछ दे कि चीत आना संभावना बताना है, प्रायिकता का मतलब होता है क्या, संभावना, चीत आने की संभावना, तो बताइए कितना बार चीत आएगा, दो बार आएगा। घटना आया दो गो, या तो चीत आएगा नहीं तो पट, लेकिन हम बोले कि अगर चीत कहीं आ गया तो, तो एक ही बार ना आएगा, दोनों तो ऐसे होगा ही नहीं, तो ये एक बटा दो आंसर इसका हो जाएगा, ठीक है। टोटल को लिखते हैं नीचे, या जो पूछ रहा है कि इसकी प्रायिकता वो ऊपर लिखते हैं। यहाँ देखिए बावन पत, ये इंपॉर्टेंट है, ये कई बार पूछा जा चुका है, इसीलिए वीवीआई क्वेश्चन लिखे हैं, ठीक है। इसमें दो गो ऑप्शन दिए हैं, गौर से समझिएगा क्योंकि बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ये पूछेगा एग्जाम में। बावन पत्ता के गड्डी जो है, ठीक है, अच्छी तरह से फेंट लीजिए और उसमें देखिए एक क्या करना है, फेंटे में से यहाँ पे एक निकाल लेना है, तो कौन सा निकालना है समझिएगा। एक इक्का प्राप्त होने की प्रायिकता, तो टोटल बावन गो पत्ता है और बावन गो पत्ता में इक्का क गो होता है, जो ए लिखा रहता है चार गो होता है, तो इक्का पूछा है ना, तो बावन पूरा नीचे और इक्का होता है चार गो। जब इसको आप कटाइएगा, ठीक है, तो जब कटाने के बाद आपका होगा यहाँ पे ये हो जाएगा छब्बीस, ये हो जाएगा दो, कटाइएगा तो ये कितना होगा तेरह, एक बटा तेरह होगा इसका प्रायिकता, ऑप्शन सी सही है। इसी में दूसरा क्वेश्चन है कि बावन पत्ता में से तस्वीर वाला पत्ता, तो तस्वीर वाला पत्ता कितना होता है, तो टोटल बावन को पत्ता है। तस्वीर वाला पत्ता देखिए, एक तो होता है के चार गो, उसके बाद से क्यू चार गो और गुलाम चार गो, चारों में तस्वीर होता है। तो चार का चार, चार नौ चार तीन बारह गो टोटल पत्ता होता है जिसमें क्या होता है, तस्वीर होता है। तो यहाँ पे लिख सकते हैं आप बारह, ठीक है। और जब आप बारह लिखिएगा तो यहाँ से कटाइएगा तो ये हो जाएगा तीन और ये हो जाएगा तेरह, ठीक है। यहाँ पे आप तीन बट्टा तेरह आपका आंसर सही होगा। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन है एक साथ दो सिक्के को अगर उछालिए तो जब एक साथ दो गो सिक्का उछालिएगा तो आप सोचिए क्या क्या आएगा। मान लीजिए कि एगो में हेड आ जाए, एगो में टेल आ जाए, कहीं दोनों में हेड आ जाए, ठीक है, कहीं दोनों में टेल आ जाए, या फिर किसी में टेल आए किसी में हेड आए। और ये क्या पूछा है, कम से कम एक हेड आने की परीक्षा। तो बताइए कितना बार संभावना है हेड आने का। इसमें भी हेड आ रहा है, इसमें भी हेड और इसमें भी हेड, इसमें हेड नहीं आ रहा है, तीन बार हेड आ सकता है। घटना चार गो और हेड आने की संभावना तीन गो, तो तीन बट्टा चार आपका आंसर सही है, ठीक है, ये वाला हो जाएगा। दस नंबर क्वेश्चन देखिए और लास्ट क्वेश्चन, और ये आपका कंप्लीट हो जाएगा। एक थैले में छह काली गेंद है, काली है माने थैला में जो भी है छह काले और आठ उजले गेंद है, तो छः आठ टोटल कितना होगा, छः छः बारह चौदह हो जाएगा। टोटल गेंद कितना हो गया, चौदह गो टोटल गेंदा हो गया। और यहाँ पे बोला जा रहा है कि उजला आने के परीक्षा, तो उजला का गो है, यानी उजला है आठ गो, ठीक है। यहाँ कटाइए तो हो जाएगा ये चार, ये हो जाएगा सात, यानी कि चार बट्टा सात हो जाएगा आपका आंसर बी सही हो जाएगा।
तो था ना वीडियो शानदार, तो प्लीज इसको दोस्तों में शेयर करते रहिए और फिर मिलेंगे अगले टॉपिक के साथ जो कि आपके एग्जाम के लिए वो काफी इंपॉर्टेंट रहेगा, जो कि आपका नॉन हिंदी का पूरा का पूरा सब्जेक्टिव का निचोड़, काफी कम क्वेश्चन, लेकिन क्वेश्चन तो ज्यादा है लेकिन आंसर बहुत कम है। सोचिएगा कि किस तरीका से वो सेट किया गया है। और उसके बाद से हिस्ट्री यानी एस एस टी का आपका पूरा कंप्लीट करके ये gyapan Academy आपको देगा ताकि आपका रिजल्ट बहुत ही बेहतरीन हो सके। तो मिलेंगे फिर अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।